अप्टिकली सब कुछ आपको बहुत अच्छा दिखेगा उसको वालुएशन देना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है और यू अप्सक्राचिंग यूर हेड की इसमें कॉल क्या देना चाहिए वन सच कंपनी जो अभी भी प्राइस के हिसाब से लुक्स लाइक ग्रेट बाई बिजनस के हिसाब से भी तो मी लुक्स लाइक गूड बिजनस लेकिन इसमें इस वक्त अभी के मार्केट कंडिशन में इमीजेटली आप एक तरह से बाई या सेल दोनों नहीं बोल सकते दिस कंपनी इस सारे गामा सारे गामा वस दो अर्स्ट वाइल जिसको आप जानते हो ग्रामोफोन रेकॉर्ड के टाइम से चली आ रही है बहुत पुराना हिस्ट्री है इसका और यह connected है music labels से तो इनका 82% revenue तो music sources और streaming से आता है you might have heard of a company काल HMV तो HMV के legacy से सारे गामा बनता है सारे गामा का the good part है the good part about this stock is net profit like I said for Root Mobile दो दिन पहले सारे गामा का net profit बढ़ता जा रहा है and when I say बढ़ता जा रहा है मतलब every year net profit 25-25% minimum growth दे रहा है 2019 to 2020 post 2020 देखोगे तो आप एक speech के एक साल में तो 3 गुना हुआ था so that is a good part ROE अभी हमारे comfort से थोड़ा कम है लेकिन hopefully increase होगा तो वो 20% के उपर जा सकता है फिलहाल it is 16-17% but it is on an upward spiral मतलब वो improve हो रहा है गिर नहीं रहा है फिर उसके बाद आपका आता है ROCE consistent है इंपरोव हो रहा है FII का stake काफी अच्छा है company में and वो stake बढ़ा रहे है promoters ने अपना stake थोड़ा sell किया है तो then there is a mixed signal here last stock ने perform किया होगा but जब COVID के time perform कर रहा था प्रमोटर्स exit कर गए थे अभी promoters के पास 58% है FII's have a decent holding वो confidence देता है FII's में आप जबी भी holding देखोगे न Abudhabi Investment Authority जिस company में 1.5% से ज़्यादा holding लेती है that's actually considered a good sign यह मैं आपको एक stock का life hack बता रहा हूँ कि वो Abudhabi Investment Authority जो Middle East की है बहुत बड़ा investment fund है वो FII है तो यह लोग India के जिस company में पैसा लगाते हैं eventually वो company बहुत सोच समझ के सारे FII's research करके पैसा डालते हैं but these guys I have seen have a very clean kind of a track record उनका track record काफी अच्छा है 1.5% के उपर अगर एक गए तो company ठीक ठाक मानी जाएगी price to earning ratio high है guys 33 का PE ratio है इस भाव पे price है सारे गामा का 327 at 327 book value 75 याने 4.5 का price to book 33 का PE ratio problem यह है कि stock continuously downtrend में है जब इसका trend बदलेगा कभी न कभी depending on the market situations इस पे नजर रखनी चाहिए you should keep a bird's eye view on these kind of stocks क्योंकि जब यह बदलेंगे तो यह बहुत जोर से आगे बढ़ेंगे 6,000 करोर की company है technically I would still put it in a small cap stock तो अगर small cap में high risk लेना ही है I am not saying just go out and buy this but please अपने registered financial advice से जब consult करेंगे तो इस तरह के stock आपके mind में भी होने चाहिए as a self assessment की भाई मैंने भी यह दूण के रखें I'll see you around in the next video very soon till then keep profiting let's hope fingers crossed कि Finland के NATO join करने से हमारे nifty को जादा धक्का ना लगे लेकिन आसार तो कुछ अच्छे नहीं लग रहे है because April is a truncated trading month April में इतनी सारी छुटियां है guys कि आप believe नहीं करेंगे इस हफते में देख लो ना Wednesday, Thursday markets are open Friday, Good Friday market बंद है अगले हफते फिर वापस बीच में छुटियां बहुत है April में बहुत छुटियां है so छुटियों के पहले traders usually अपनी positions cut करते हैं उसके वज़े से volatility और बढ़ जाती है so keep a track बजार अपना ही है जीना यहां, मरना यहां, इसके सिवा जाना कहां अगर आपका वो flavor है तो बजार आपको ज़रूर reward करेगा I'll see you around in the next video very soon keep profiting